जय श्री श्याम दोस्तों, स्वागत है आपका Prachin Dharm Gyaan चैनल में। अगर आप भी भगवान भोलेनाथ के भक्त हैं और भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करना चाहते हैं तो सावन के महीने से अच्छा तो कोई दूसरा महीना हो ही नहीं सकता, क्योंकि सावन के महीने में भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती पृथ्वी लोक पर भ्रमण करते हैं। तो सावन के महीने में शुद्ध भावना और सच्चे हृदय से की गई पूजा पाठ से भगवान भोलेनाथ अति शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि भगवान भोलेनाथ तो हैं ही भोले भाले। और जो भी व्यक्ति भगवान भोलेनाथ की सच्ची श्रद्धा से पूजा आराधना करते हैं, भगवान भोलेनाथ उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। और इस बार दो सावन हैं, तो सावन का अधिक मास होने की वजह से भगवान श्री हरि विष्णु और भगवान भोलेनाथ की कृपा जमकर अपने भक्तों पर बरसने वाली है। तो ऐसे में जो लोग पर्याप्त धन नहीं होने के कारण आर्थिक तंगी का सामना कर रहे हैं, तो वो लोग शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को तुलसी से जुड़ा हुआ यह उपाय कर लें। ये मैं आपको सौ प्रतिशत नहीं हजार प्रतिशत गारंटी के साथ बोल रही हूँ। अगर ये उपाय आपने मेरे बताए अनुसार कर लिया तो तीन साल के अंदर अंदर आप अकूत संपत्ति के मालिक हो जाएंगे। और अधिक मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि 22 जुलाई सुबह नौ बजकर छब्बीस मिनट से शुरू हो जाएगी और 23 जुलाई सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट तक रहेगी। तो ऐसे में आपको इस समय में तुलसी के पौधे की पूरे विधि विधान से पूजा करनी है। तुलसी के पौधे में जल अर्पित करना है और तुलसी के पौधे में गन्ने का जूस अर्पित करना है। गन्ने के जूस से तुलसी माता का अभिषेक करना है और तुलसी माता में शुद्ध घी का दीपक जलाना है। शिव पुराण के अनुसार शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को तुलसी माता से जुड़ा हुआ यह उपाय करने से लोगों के जीवन में सुख समृद्धि और खुशियां आती हैं और आर्थिक संकट दूर हो जाते हैं। आपको एक उपाय और बता देते हैं। आपने एक तांबे का लोटा लेना है और उसमें गन्ने का रस भर लेना है और दो बूंदे उसमें गंगा जल की डाल लेनी है और सात बार अपना नाम और अपना गोत्र बोलकर तुलसी के पौधे में अर्पित कर देना है। यह उपाय आपको सुबह के समय करना है। तो इस उपाय के करने से आपके पास छप्पर फाड़ के धन आएगा और जो लोग आपसे जलते हैं या आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं उनका नाश हो जाएगा। और अब एक उपाय और बता देते हैं। आपको पांच तुलसी के पत्ते लेने हैं और एक लाल रंग का कपड़ा लेना है। तो लाल रंग का कपड़ा लेकर पांच तुलसी के पत्ते उसमें बांध लें, उसकी पोटली बना लें और उसके बाद इस पोटली को आप अपने धन की तिजोरी में रख दें जहां पर आप धन रखते हैं। और तुलसी के पौधे में शाम के समय शुद्ध घी का दीपक जलाएं और अपने घर के मुख्य दरवाजे पर दोनों तरफ शुद्ध घी का दीपक जलाएं। तो अधिक मास की पंचमी तिथि को तुलसी से जुड़ा हुआ ये उपाय करने से आपकी धन संबंधी सभी दिक्कतें दूर हो जाएंगी और आपके पास छप्पर फाड़ के धन आएगा। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।